साइंस टेकनोलोजी और इन्वेंशन की दुनिया में आपका फिर से स्वागत है आज आपके लिए लेकर आए हैं एड़मांस टेकनोलोजी से लैस मशीने और सक्तिसाली टूल्स तो चलिए देखते हैं वर्क्स जाशा पेडों की साखाओं की छटाई करने और लकडियों को छोटे छोटे टुगडों में काटने के लिए ये काफी जबरदस्त और उप्योगी टूल है साइज में छोटा और बैटरी की पावर से चलने वाला यह टूल पेडों की 10 सेंटिमीटर तक मोटी लकडि को पहुत आसानी के साथ काट देता है यह ओपरेट करना भी बेहाद आसान है इसके हैंडल में लगा बटन दबाने पर इसके जबडे में लगा कटर अपना काम सुरू कर देता है इसमें एक इमर्जेंसी बटन भी दिया गया है जिससे कोई गलती होने पर इसके ओपरेशन को तुरंत रोग भी सकते है समय और लेबर कोस्ट बचाने के लिए ये एक बेहतरीं डिवाइस है और इसके केमत है 145 यूएस डोलर शेर्पा पावर बैरो SPB500 निर्मान कारियों में सामान डोने के लिए ये इलक्ट्रोनिक और स्वचालित ट्रोली है इस ट्रोली का इस्तमाल करके लेबर को सामान सिर पर रखकर डोने की जरूरत नहीं इसे रिलोड करने के लिए इसमें हाइड्रोलिक सिस्टम भी लगाया गया है इसमें तीन पई ये लगाये गये हैं जिससे इसको किसी भी दिसा में गुमाने में मदद मिलती है मजबूत स्टील से बनी इस ट्रोली में 170 लीटर लिक्विड या 150 किलोग्राम का वजन ले जाया जा सकता है इसके हैंडल में डिस्क ब्रेक भी लगाये गये हैं जिससे डलान पर इसे तुरंत रोका जा सके 24 वोल्ट की हैवी ड्यूटी बैटरी से चलने वाली इस डिवाइस को हैंडल से पकड़ कर चार किलोमीटर परती गंटे की गती से आसानी के साथ चलाया जा सकता है हश्कवारना USA लोन से घास की कटिंग करने के लिए ये एडवांस डिवाइस डिजाइन की है USA की कमपनी हश्कवारना USA ने यह डिवाइस तीन पार्ट में काम करती हैं सबसे पहले ये लोन में ही इंस्टोल किये गए चार्जिंग स्टेशन पर चार्ज होती है इसके बाद लोन में जहां तक घास की कटिंग करनी होती है वहां तक boundary line बिछा दी जाती है इसके बाद ये device अपना काम सुरू करती है automatic ये device अपने sensor के द्वारा boundary line के signal detect कर लेती है और line के अंदर ही काम करती है बैटरी लो होने पर ये signal detect करके charging station पर पहुँच जाती है रास्ते में आने वाली बादाव को पैचान कर ये अपना रास्ता बदल लेती है किसी लोन की घास साफ करने के लिए ये एक बेहतरें device है और इसके अलग-अलग वरजन की कीमत 1200 से लेकर 1700 डोलर के बीच है Garden Groom Pro Gardens में लगे हेज की cutting करने के लिए ये एक automatic device है इस electronic gadget को हाथ में पकड़ कर चलाया जाता है प्लेट नुमा यह device में लगे blade तेजी से घूमते हुए हेज को बड़ी सफाई से एक लेवल में काटने का काम करते है इसकी मदद से बहुत सुरक्सित तरीके से हेज कटिंग की जा सकती है इसेकी rice harvester चावल की फसल को काटने और हाथो हाथ अनाज निकालने के लिए इस machine को design किया गया है यह machine फसल को जड़ से काट कर chain belt के जरिए अपने cutter unit में ले लेती है जहां पर चावल और भूसे को यह machine अलग-अलग कर देती है कुछी गंटों में ये एक बड़े खेत की फसल को harvest कर सकती है आज की वीडियो में बस इतना ही वीडियो अच्छी लगे तो like, share और channel को subscribe करना न न बूले मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार